Hi friends, welcome back to Zaiqa with Zainab. तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें सब्ज़ी वगैरह खाने का बिल्कुल मन नहीं होता, तो उस केस में हम या तो rajma बना लेते हैं या तो छोले बना लेते हैं। और आज मैं आपके साथ लेके आई हूँ rajma की एक ऐसी रेसिपी जो कि है बहुत आसान, कम्प्लीटली ऑथेंटिक और टेस्ट में इस rajma का टेस्ट का कोई मैच ही नहीं है। तो आप इस मज़ेदार, जायकेदार, सुपर टेस्टी rajma करी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। ये rajma आपका सबसे फेवरेट हो जाएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस rajma की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम 1 cup भर के rajma ले लेंगे। हमें इस rajma को सबसे पहले तो वॉश कर लेना है। 2-3 पानी से इसे वॉश कर लें ताकि जो डर्ट या कोई इम्प्योरिटी होगी राजमे के अंदर तो वो वॉश ऑफ हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसे वॉश कर ले रही हूँ। पानी को फेंक देंगे हम वॉश करके और इसके अंदर अब हम तकरीबन इतना पानी डालेंगे जितना हमारे rajma पूरी तरह से अंदर सोख हो जाए। तो हमें इसे 5 से 6 घंटे तक पानी में भिगो के रखना है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप तो भी मिनिमम 4 घंटे के लिए इसे गर्म पानी में सोक करके रखें। 5 घंटे हो गए हैं, हमारे rajma देखिए काफ़ी अच्छी तरह से फूल के तैयार हैं। एक्स्ट्रा का जो पानी है वो हम फेंक देंगे। मैंने यहाँ पे एक कुकर लिया है। कुकर के अंदर आप डाल देंगे हमारे rajma और इसके इसे हमें अच्छी तरह से प्रेशर कुक करना है। तो पानी डालेंगे तो हमें 3 गुना ज़्यादा पानी लेना है हमारे राजमे की क्वांटिटी से। तो 1 cup rajma था तो हम 3 cup पानी लेंगे, या आप उतना पानी ले लें जिसमें कि आपके rajma पूरी तरह से भीग जाए। 1 टीस्पून मैं नमक डाल रही हूँ। जो गरम मसाले हैं वो हम बाद में डालेंगे, अभी बस नमक में ही इसे अच्छी तरह से प्रेशर कुक करेंगे। कुकर का ढक्कन सोल बंद कर देंगे और इसकी 4 से 5 विसल ले लेंगे। अगर आपको लगता है कि 5 सीटी के बाद भी आपके rajma नहीं गले हैं तो आप 1-2 सीटी और ले लें। कई टाइम पे rajma बहुत पुराने होते हैं तो फिर उसे गलने में टाइम लग जाता है। यहाँ पे मैं मैश करके देख रही हूँ और बिल्कुल अच्छी तरह से हमारे rajma गल के तैयार है। तो चलते हैं इसे पकाने के लिए। एक पैन लिया है मैंने, इसमें 3 टेबलस्पून भर के मैं ऑयल डाल रही हूँ। ये ऑलिव ऑयल है, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैं 4 बड़े प्याज स्लाइस करके डाल रही हूँ। तो यहाँ पे इसी तरह से आपको प्याज़ों को कट करना है क्योंकि इसका जो टेस्ट आता है पकने के बाद वो बहुत अच्छा आता है। हमें मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 4 से 5 मिनट तक इसे पकाते रहना है, या आप इसे तब तक पका लें जब तक प्याज का कलर गोल्डन अच्छे से ना हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल एकदम अच्छी से ये रेसिपी बनके तैयार होगी। अगर आप थोड़े से टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छे से फॉलो करेंगे आप भी परफेक्ट rajma बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए आप कुछ ही टाइम में कलर गोल्डन ब्राउन होके तैयार हो गया है। ये देखिए, तो अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
जो फ्लेम है हमारा वो हम ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए हमारे प्याज बहुत अच्छी तरह से गोल्डन हो गए। इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद इसे हम मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो एक या दो चम्मच पानी डाल दें आप और उसको अच्छे से बंद करके एक स्मूथ सा पेस्ट बना लें। सेम पैन में जितना ऑयल बचा है उसके साथ एक चम्मच घी, असली घी हम ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाए हम इसके अंदर डालेंगे दो बड़े चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। फ्लेम हमारा मीडियम पे रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही अदरक लहसुन को अच्छे से आधे से एक मिनट तक पका लेंगे ताकि जो कच्चापन होता है अदरक लहसुन का और जो स्मेल आती है वो चली जाए। और फिर अब थोड़े खड़े मसाले डालेंगे। तो मैंने एक बे लीफ लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा दो इंच का, तीन से चार लवंग लिए हैं और, और पाँच से छः काली मिर्चें ली है। इन्हें भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल के साथ और अच्छा सा फ्लेवर रिलीज़ हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। अब बारी आती है Tomato puree की। मैंने चार टोमेटोज़ को, चार टमाटर्स को अच्छे से प्योरी कर लिया था। आप चाहे तो जो रेडीमेड मिलता है बाज़ार में Tomato puree वो भी ले सकते हैं। कोशिश करें जितना लाल टमाटर आप लें तो जो ग्रेवी है वो काफ़ी अच्छी लाल बन के तैयार होती है। एक टीस्पून मैं नमक डाल रही हूँ ताकि हमारा जो टमाटर है उसे गलने में ईजी हो जाए। टमाटर को गलने में थोड़ा टाइम लगता है तो अब हम टमाटर को अच्छे से ढक के पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ढक्कन को ढक के तकरीबन पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाया है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा ऑयल भी रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है और टमाटर भी अच्छे से गलना स्टार्ट हो गए हैं। तो अब हम कुछ मसाले डाल देंगे। तो मैंने वन टी टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर डाला है, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, दो बड़े चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर बहुत अच्छा आता है और ये तीखी भी नहीं होती है। मिला दें इसे अच्छे से ताकि जो मसाले हैं वो हमारे जल ना जाए। हमें फ्लेम को थोड़ा मीडियम या लो पर ही रखना है। अच्छे से मसालों को हम टमाटर के अंदर मिक्स कर लेंगे और इसे भूनते रहेंगे। हमें तब तक इसे मसालों को भूनते रहना है जब तक कि इसके अंदर से तेल रिलीज़ होना स्टार्ट ना हो जाए। जितना अच्छी तरह से आप मसाला भूनेंगे उतना ही अच्छा, उतना ही जायकेदार हमारी ग्रेवी बनके तैयार होगी। बिल्कुल हमें कच्चा नहीं रखना है हमारे मसालों को। अब बारी आती है जो प्याज हमने फ्राई किए थे उसका पेस्ट बनाया था वो डालेंगे। तो मसाला हमारा पक के तैयार है, उसके अंदर अब हम डालेंगे प्याज का पेस्ट। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारा प्याज ऑलरेडी हमने पका लिए थे पहले और मसाला जो टमाटर का मसाला है वो भी हमने पका लिया था। तो अब हम इसे ढक के 10 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे। 10 मिनट बाद हम ढक्कन उठा के देखेंगे तो ये देखिए हमारे ग्रेवी का कलर कितना अच्छा आया है और तेल भी बहुत अच्छी तरह से रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है। बिल्कुल ज़बरदस्त हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो जो हमने बे लीफ और दालचीनी डाली थी वो निकाल दें, और क्योंकि अब उसकी ज़रूरत नहीं है, जितना फ्लेवर था हमने ले लिया था उसका।
ये बिल्कुल तैयार है। अब हम डालेंगे हमारे rajma जो हमने बॉईल करके रखे थे, वो इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए, और अब इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है कि ताकि मसाले जो है वो हमारे rajma के ऊपर अच्छी तरह से कोट हो जाए। तो अच्छी तरह से इसे देखिए, इस तरह से मिक्स करते जाएंगे हम। मीडियम पे रखेंगे हमारी फ्लेम और मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे मिक्स करना है। तो हमारे rajma भी बॉयल है, मसाला भी अच्छे से पक के तैयार है। बस अब हमें मसाले को राजमे के अंदर अच्छे से ट्रांसफ़र करना है। तो उसके लिए हमें इसे कुक करना है तकरीबन 15 से 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। आप चाहें तो यहाँ पे ढक्कन ढक के भी कुक कर सकते हैं, खुला भी कुक कर सकते हैं, कम्प्लीटली आपकी चॉइस है। और 15-20 मिनट के बाद ये देखिए हमारी ग्रेवी का टेक्सचर और खुशबू है तो बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। बिल्कुल हमारा जो rajma masala है वो बनकर तैयार है। ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही शानदार rajma masala तैयार है। लास्ट में इसके अंदर 1 टीस्पून मैं Garam masala डाल रही हूँ। थोड़ी सी Kasuri methi इसके अंदर डालेंगे। अच्छे से इसे भी मिक्स कर लेंगे हमारे करी के साथ। Garam masala लास्ट में डालने से टेस्ट भी अच्छा रहता है, बरकरार रहता है और कलर भी अच्छा आ जाता है। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे हम और लास्ट में धनिया पत्ती से इसे हम फिनिश करेंगे। हमारा जो rajma masala है वो बिल्कुल बनकर तैयार है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमने अभी धनिया पत्ती डाली है, Garam masala डाला है, बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। मीडियम फ्लेम पर इसे हम 2 से 3 मिनट तक और पका लेंगे और फिर जो हमारा rajma masala है वो बनकर तैयार है। खुशबू फ्रेंड्स इतनी ज़बरदस्त आ रही है, आपको एक बार ये ज़रूर ट्राई करना होगा। दिखने में तो बहुत ही यमी दिख रहा है। और आप इस rajma masala को गरम-गरम फुलकों के साथ खाएं या तो जीरा राइस के साथ खाएं या प्लेन स्टीम राइस के साथ खाएं, सबके साथ ये परफेक्ट जाता है। तो आप इस rajma की इजी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपके फीडबैक मुझे ज़रूर शेयर करें। I am sure अब तक जितने rajma आपने बनाए होंगे उन सब में से ये rajma सबसे टेस्टी होगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक न्यू वीडियो और एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए eat healthy and eat homemade food. Thank you for watching.